अब जो खबर हम आपको दिखाने जा रहे हैं उससे हर एक देशवासी ये सोचने पर मजबूर हो जाएगा क्योंकि सुजिलेंड की महिला स्क्वैश खिलारियों की टीम ने रेप के डर से भारत आने से मना कर दिया है सुजिलेंड की स्क्वैश महिला खिलारी आमरे ने चेनने में चल रही विश्वी जूनियर स्क्वैश चैंपेंशिप में हिस्सा लेने से मना कर दिया है पहले वो इसमें हिस्सा लेने वाली थी लेकिन हाल ही में विदेशी महिला से रेप की खबर पढ़कर उन्होंने भारत में खेलने से मना कर दिया इतना ही नहीं जानकारी के मताबिक महिला खिलारी के माता पिता नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी भारत आए क्योंकि भारत में लगातार भर रही रेप की वारदातों से वो डरे हुए है ये बात खुद उनके कोच ने कही है वहीं इरान, अमारिक और आस्ट्रेलिया की टीमों ने भी खिलाडियों को अकेले बाहर जाने से मरा किया है ये खबर हमारे देश के लिए शर्मसार कर देने वाली है गोरतलब है कि कल संसत में कॉंग्रेस अथ्यक्ष राहुल गांधी ने भी देश की महिलाओं की सुरक्षा पर गंभीर सवाल उठाये थे और पिये मोदी से जवाब मांगा था कुछी दिन पहले Economist Magazine के कवर पर लिखा था कि हिंदुस्तान अपने महिलाओं की रक्षा नहीं कर पा रहा ये तो शेम बोलोगे तो हम सबके लिए शेम हो जाएगा सबके लिए सबके लिए सबके लिए बाहर बाहर देशों में ओपिनियन है कि हिंदुस्तान पहली बार अपनी हिस्ट्री में हजारों साल पहले नहीं हुआ है मगर पहली बार अपनी हिस्ट्री में अपनी महिलाओं की रक्षा नहीं कर पा रहा है क्यां रेप होता है महिलाओं पर अथियाचार होता है कर दो कर दो कर दो